कई साल पुरानी बात है, सन उन्नीस सौ अठहत्तर में अमेरिका के कोलोराडो के शहर नॉर्थ डेनवर में कई बच्चे एक एक कर लापता हो रहे थे। वहां की पुलिस भी इस बात को लेकर थी परेशान और वहां के लोग भी इस बात को आए दिन अखबार में पढ़ा करते थे। नॉर्थ डेनवर शहर के एक इलाके में रहा करता था एक दरिंदा साइको किलर जो बच्चों को अगवा कर कर उन्हें बेरहमी से मारकर अपने घर के दूसरे घर में उन लाशों को दफनाता था। जब एक तेरह साल के फिनी नाम के बच्चे को उस साइको किलर ने अगवा कर लिया। उस साइको किलर को यह पता नहीं था कि इसका अंजाम क्या होने वाला था, क्योंकि फिनी अब अकेला नहीं था। उसके पांच दोस्त उसे यहाँ से निकालने में उसकी मदद करते हैं। फिनी की छोटी बहन जिसका नाम था ग्वेन, उसे विरासत से यानी उसकी माँ से ऐसी शक्ति हासिल थी कि वो सपने के द्वारा हुई घटनाओं के बारे में जान सकती थी। घंटों की मूवी को कुछ ही मिनटों में देखकर हम समझने की कोशिश करेंगे, बने रहिए मेरे साथ। तो आइए दोस्तों मूवी की कहानी को शुरू करते हैं। मूवी की शुरुआत में हम देखते हैं फिनी अपने दोस्तों के साथ बेसबॉल खेल रहा है और थोड़ी देर के बाद वो घर भी चले जाते हैं। फिनी अपने पापा और उसकी छोटी बहन ग्वेन के साथ रहा करता था। फिनी की माँ की कई साल पहले मौत हो चुकी थी। आम दिनों के जैसे वो दोनों स्कूल जाते वक्त वहां लगाए मिसिंग बच्चे के पैम्पलेट को देखते हैं जिसका नाम था ब्रूस यामाडा और वो बेसबॉल प्लेयर था। फिनी भी उसे जानता था। रास्ते में फिनी अपने दोस्त रॉबिन को देखता है जो मूस नाम के लड़के को मार रहा था और सब बच्चे भी इसे देख रहे थे। स्कूल के वॉशरूम में फिनी को कुछ बच्चे मारने आते वक्त उसे उसका दोस्त रॉबिन बचाता है और उन्हें धमकी देकर भेजता है। स्कूल में पुलिस ग्वेन से पूछताछ करने आती है क्योंकि ग्वेन ने उसकी दोस्त एमी यामाडा से लापता हुए उसके भाई ब्रूस यामाडा के बारे में चौंका देने वाली बातें बताई थी जो पुलिस के केस में मेल खा रही थी, जिसे ग्वेन ने सपने में देखा था। कुछ दिनों के बाद वो साइको किलर विनी के बेस्ट फ्रेंड रूबिन को भी अगवा कर कर उसे मार देता है और ये खबर को पुलिस विनी के पापा को बताते हैं। विनी को ये बात अपने पापा से सुनकर बहुत बुरा लगता है। विनी का बेस्ट फ्रेंड रूबिन अब रास्ते से हट गया सुनकर विनी को ये लोग खूब पीटते हैं। स्कूल खत्म कर कर दोनों घर जाते वक्त वैन अपने दोस्त सूजी के वहां रुकने जाती है। वो हर फ्राइडे को वहीं ठहरा करती थी। विनी अकेले अपने घर जाते वक्त काले वैन वाला किडनैपर उसे अगवा कर कर एक साउंड प्रूफ बेसमेंट में लाकर कैद करता है। विनी वहां से बाहर निकलने की कोशिश करता है पर वो डोर लॉक था। सब जगह को छान कर बाहर आने की रास्ते को खोजता है। आखिर में वह दीवार में टंगी फोन से कॉल कर कर मदद मांगने की कोशिश करता है पर उसकी तार तो टूटी हुई थी। वह ग्वेन को उसके पापा सूजी के घर कॉल कर कर विनी अब तक नहीं लौटा कहने पर वो भागकर वहां जाती है।
यहाँ विनी चीख कर मदद के लिए गुहार लगाता है, पर वो बेसमेंट साउंड प्रूफ होने के कारण कोई उसे नहीं सुनता। थोड़ी देर बाद वो डेड फोन रिंग करना शुरू करती है। इसे सुनकर विनी घबरा जाता है, पर फिर भी हिम्मत कर कर फोन को उठाकर बात करते वक्त कोई उसे जवाब नहीं देता। थोड़े वक्त बाद फिर से फोन रिंग होती है। इस बार जब विनी फोन को उठाता है, उसे एक डरावनी आवाज से कोई पुकारता है, जिससे वो डर कर दूर हट जाता है। पर फिर से फोन रिंग होती है। हिम्मत कर कर फोन उठाकर बात करते वक्त उसका बेसबॉल प्लेयर ब्रूस बात करता है। वो विनी को यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता बताता है, जिसे ब्रूस यमाडा नहीं कर पाया था। ब्रूस ने बताए उखड़ी टाइल्स को निकालकर वहां पर हाथों से खुदाई करता है और उस मिट्टी को कमोड में डालकर फ्लश करता है। खोदे हुए आधे गड्ढे को कारपेट से ढकता है। वहां ग्वेन रात को सोने से पहले परमात्मा से प्रार्थना कर कर सोती है, जिससे उसे सपना दिखाई देता है कि ब्रूस को कोई काले गाड़ी में किडनैप कर कर ले जा रहा है और उसका भाई मदद मांग रहा देखकर चौंक कर उठती है। दो दिन बाद वो विनी को खाना लाकर देता और वहां से डोर को लॉक करे बगैर ऊपर चला जाता है। इसे देखकर डोर खोलने देखते वक्त फोन बजता है। विनी को बचाने बिली नाम का पेपर बॉय उसे ऊपर ना जाओ कहता है, वो बेल्ट से पीटेगा कहकर। इसे सुनकर ऊपर जाकर देखते वक्त वो बेल्ट पकड़े बैठे रहने का देखकर नीचे आकर खाना खाता है, क्योंकि विनी दो दिन से भूखा था। यह क्लास में सोए ग्वैन को देखकर टीचर उसे नर्स के ऑफिस में जाकर सोने कहती है। वहां ग्वैन सोते ही थोड़ी देर बाद उसे सपने में पेपर बॉय को भी वो काले वैन वाला किडनैप कर कर ले जा रहा है और उस किडनैपर के साथ वहां के पेड़ और घर को भी सपने में देखती है। यहाँ विनी को यहाँ से बाहर निकलने मरा हुआ पेपर बॉय उससे उसने छुपाई केबल तार को वहां से निकालकर ऊपर चढ़कर वहां से बाहर जाने कहता है। विनी उस तार को निकालकर कैसे न कैसे उसे उस ग्रिल में फंसाकर ऊपर जाने की कोशिश करते वक्त वो ग्रिल के साथ नीचे गिर जाता है। बच्चे गायब हुए इलाके से पुलिस घरों में जाकर पूछताछ करते वक्त किडनैपर के घर आकर विनी की तस्वीर दिखाते हैं, पर दोस्तों वो तो मैक्स था जो किडनैपर का भाई था और वो कुछ दिन पहले ही यहाँ आया था। वह सपनों में देखे घर और पेड़ को अपने पापा से कहकर बाहर गाड़ी में ढूंढ रही थी ग्वेन, ताकि उसका भाई मिल सके। विनी को खाना और कोल्ड ड्रिंक देने से पहले वो किडनैपर से उसका नाम पूछता है, क्योंकि उस साइको किलर ने पहले ही उसका नाम को पेपर में देख लिया था। पर विनी उसे झूठा नाम बताने पर वो उस खाने को फेंक कर गुस्से से ऊपर जाता है। विनी उस नीचे गिरे हुए खाने को इकट्ठा कर कर खा लेता है। अंधेरे रूम में अपने टॉय की टॉर्च को डालकर देखते वक्त उसे ग्रिफन नाम का मरा हुआ लड़का उल्टा लटका हुआ दिखाई देता है, जो फोन की तरफ इशारा कर रहा था। विनी उससे फोन में बात करते वक्त ग्रिफन उसे ऊपर जाकर लॉक खोलकर बाहर जाने कहता है। वो लॉक उस लड़के के ही साइकिल से चुराई हुई थी उस किडनैपर ने।
दीवार में ग्रिफिन ने लिखे कॉम्बिनेशन कोड को देखकर ऊपर जाकर उसे खोलकर बाहर भागते वक्त किडनैपर उसे पकड़कर फिर से बेसमेंट में कैद करता है। वह ग्वेन को और एक मरा हुआ वेंसोपर नाम के लड़के का सपना आता है, जिसमें वो उस किडनैपर के मकान का नंबर के साथ पेड़ और उस घर के गेट को दिखाता है। यहाँ पर वो लड़का विनी को फोन के माध्यम से उसे बताता है वहां से दीवार के उस पार रखे फ्रीजर से बाहर निकलने का रास्ता। पर वो जब उस दीवार को खोदकर फ्रीजर के स्क्रू को खोलकर अंदर जाकर देखते वक्त वो डोर लॉक था। इसे देखकर खूब रोता है विनी, ये सोचकर कि उसे वो साइको किलर मार ही देगा। पर दोस्तों, उम्मीद की किरण विनी को नजर आती है जब उसका बेस्ट फ्रेंड रॉबिन विनी को फोन के द्वारा उसकी मदद करता है। वो विनी को हौसला देते हुए उस किडनैपर से उसकी मौत का बदला लेने कहता है। फोन को हथियार बनाकर कैसे इस्तेमाल करे ये ट्रेनिंग देकर उसमें मिट्टी भरकर उस किडनैपर को मारने कहकर रॉबिन अपने लोक में चला जाता है। रॉबिन ने कहा वैसे वो करता है, फोन में मिट्टी भरकर उसे वहां रखता है। साथ ही किडनैपर को गड्ढे में गिराने के लिए केबल वायर से वहां ट्रैप तैयार करता है। वह ग्वेन ने सपने में देखे उस घर को ढूंढते जाते वक्त वहां वो पांच मरे हुए बच्चे रास्ते में आड़ा आकर उसका साइकिल गिरा देते हैं उस मकान के सामने, जिसे ग्वेन ने सपने में देखा था। इसे देखकर ग्वेन घर जाकर पुलिस को कॉल कर कर बता देती है। यह किडनैपर के भाई को उसके भाई के ऊपर शक होकर वो घर के नीचे के बेसमेंट में जाकर देखते वक्त वहाँ विनी नजर आता है। उसे बचाने जाते वक्त वो साइको किलर पीछे से अपने भाई को कुल्हाड़ी से मार देता है। वह ग्वेन पुलिस को उस मकान के अंदर जाने कहती है। डोर को तोड़कर अंदर जाकर देखते वक्त उन्हें वहां कुछ नहीं मिलता। या विनी को भी कुल्हाड़ी से मारने देखते वक्त विनी उसे उस ट्रैप में गिराकर कई बार उसके सिर और चेहरे में मारकर उसे घायल कर कर उसके गले में फोन की तार को डालकर कस के पकड़ता है और तब फोन बजती है। विनी उस किडनैपर को सभी मरे हुए बच्चों की आवाज को सुनाता है और फिर उसे जान से मार देता है और रास्ते में खड़े कुत्ते को फ्रीजर में रखे मांस को देकर बेसमेंट से ऊपर आता है। यहाँ आखिरकार बेसमेंट में जाने का रास्ता मिलता है। वहाँ जाकर देखते वक्त पुलिस को पांच कब्र दिखाई देती है, जिसे उस सीरियल किलर ने मारकर बच्चों को दफनाया था। ग्वेन बेटे उसके सामने के घर से उसका भाई आने का देखकर वो खुशी से भागकर जाकर उसके गले लगती है। विनी पुलिस को बेसमेंट में जाने कहता है। थोड़ी देर में विनी के पापा भी आ जाते हैं। तो दोस्तों, उस किडनैपर के दो मकान थे। एक मकान में वो बच्चों को मारकर दफनाता था और दूसरे मकान में उन्हें टॉर्चर दिया करता था। तो ऐसे दोस्तों, प्यारे से विनी की हॉरर story यहीं पर खत्म होती है। आप अपना खूब ख्याल रखना। मैं लौटूंगा और एक इंटरेस्टिंग मूवी की कहानी को लेकर। तब तक के लिए बाय दोस्तों।